एक ब्लैक ड्रेस पहना हुआ लड़की अपने साथ एक आदमी को होटल रूम में ले जाती है और अंदर जाने के बाद वो उसे सीड्यूस करने लगती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो आदमी टीवी देखने लगता है और वो लड़की अपने कपड़े चेंज करके ड्रिंक बनाने के लिए जाती है। अब इतने में ही वो उस ड्रिंक पर कुछ दवाइयाँ मिला देती है, जिसे पीते ही वो आदमी वहीं पर ही बेहोश हो जाता है। लेकिन यहाँ पर दोनों का फेस ठीक से नहीं दिखाया जाता है, जिसके बाद हमें एक न्यूज़ रिपोर्टर एलिना फॉक्स को दिखाया जाता है, जो कि उस होटल में रहे आदमी के बारे में न्यूज़ दे रहा था और उस आदमी का नाम जॉन था, जो कि पाँच हफ्तों से गायब था और आज जाके उसकी बॉडी एक सुनसान रेगिस्तान में मिला था और उसकी पूरी बॉडी की चीरफाड़ की गई थी, जिसके बाद हमें कैमरॉन दिखाया जाता है, जो कि अपने गर्लफ्रेंड एना के साथ इंटीमेट होते हुए उसे रिकॉर्ड कर रहा था और जब एना को इस बात का पता चलता है तो वो उस जगह से भाग जाती है। फिर उसके बाद कैमरॉन अपने दोस्तों के साथ लास वेगास जाने के लिए रेडी हो रहा था। वो हर चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहा था और उसके साथ उसके फ्रेंड रिक और बेन जा रहा था और आज बेन का ट्वेंटी फर्स्ट बर्थडे सेलिब्रेशन था। वो लोग मजा करते हुए अपने रास्ते जा रहे थे और कुछ दूर जाते ही उनके दोस्त टॉमी को वर्कशॉप से उठा के अपने साथ ले जाते हैं, लेकिन टॉमी अपने काम को छोड़ के नहीं जाना चाहता था, लेकिन अपने दोस्तों के सामने उसका कोई जोर नहीं चलता है। अब रास्ते में रिक की दोस्त गेब्री कॉल करके ये कहती है कि उसे भी लास वेगास जाना है क्योंकि उसका बॉयफ्रेंड वहीं पर ही रहता है। अब रिक भी उससे प्यार करता था तो वो मान जाता है, लेकिन बाकी के सभी उससे बहुत ही नाराज हो जाते हैं क्योंकि ये उनकी एक बर्थडे ट्रिप थी और एक लड़की भी अब उनके साथ जाना चाहती है। अब रास्ते में वो लोग गैबरी को पिकअप कर लेते हैं और वो सभी मस्ती करते हुए अपने ट्रिप में जाने लगते हैं और तभी बातों ही बातों में ये टॉपिक आ जाता है कि रिक और गैबरी दोस्त होने के बावजूद भी वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट हुए हैं। अब गैबरी इस बात पर नाराज हो जाती है क्योंकि रिक ने अपनी प्राइवेट बातें अपने दोस्तों से शेयर की है। फिर टॉमी और उसके बाकी के दोस्त भी गैबरी को अपने बॉयफ्रेंड के साथ ब्रेकअप करके रिक के साथ रहने के लिए बोलता है, लेकिन गैबरी अपने बॉयफ्रेंड और रिक दोनों को ही चाहती थी। फिर फाइनली उनकी गलतफहमी दूर होती है और वो दोनों एक दूसरे के साथ मजाक करने लगते हैं। अब एक जगह पर रुककर वो सभी खाना खाते हैं और टॉमी की गर्लफ्रेंड एशली जब उसे फोन करती है तो एशली को लगता है कि टॉमी किसी लड़की के साथ है, जिसके बाद वो बेन को फोन देता है उसे समझाने के लिए, जिसके कुछ टाइम बाद वो लोग अपने सफर में आगे बढ़ते हैं। अब बेन का पेट खराब हो जाता है और वो लोग एक public toilet पर रुकते हैं और वहाँ पर कैमरॉन को एक स्ट्रिपर का कार्ड मिलता है और कैमरॉन डिसाइड कर लेता है कि लास वेगास जाके वो उन स्ट्रिपर से मिल लेगा और फाइनली वो लोग अब लास वेगास चले आते हैं। वो सभी लास वेगास में आके बहुत ही खुश होते हैं और वहाँ पे सारी जगह पर घूमने लगता है। अब कैमरॉन एक भी मौका नहीं छोड़ता है सारी चीजों को रिकॉर्ड करने का, जिसके बाद वो लोग सभी अपने होटल में आ जाते हैं, जहाँ पर फिल्म की शुरुआत में वो लड़की जॉन को अपने साथ लेकर आई थी। यहाँ पर उन सभी का कमरा बहुत ही आलीशान था और वो लोग इस होटल का सभी फैसिलिटी एंजॉय करने लगता है। फिर कुछ टाइम बाद गैबरी का बॉयफ्रेंड जैक और उसका दो दोस्त ब्रैड और इवान आते हैं, लेकिन कुछ नाराजगी की वजह से गैबरी, जैक और उनका दो दोस्त वहां से चले जाते हैं। अब गैबरी को अपने बॉयफ्रेंड के साथ देख के रिक बहुत ही उदास था, जिसके बाद उसके फ्रेंड कंफर्ट करते हुए ये कहता है कि आज रात उससे उसकी मर्जी की लड़की मिलेगी। फिर सभी रेडी होके होटल के कैसीनो पर जाते हैं और कैमरॉन को पता था कि कैसीनो जैसी जगह पर स्ट्रिपर्स आते हैं और उन्हें वहाँ पर ढूंढने का सिर्फ तरीका चाहिए। फिर रात को वो सभी अपने रूम पर पार्टी कर रहे थे और कैमरॉन उन स्ट्रिपर को फोन करके बुलाने के लिए कहता है, लेकिन रिक और टॉमी ये सब नहीं करना चाहते थे। फिर कैमरॉन और बेन बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद में रिक उस कार्ड वाली स्ट्रिपर को कॉल करता है जिसका नाम की कैंडिस था, लेकिन वो लड़की उनको उसकी जगह पर बुला रही थी। अब टॉमी उन्हें बहुत ही मना करता है, लेकिन वो सभी उस स्ट्रिपर का एड्रेस ले लेता है। उन लोगों का प्लान था कि वो लोग उन स्ट्रिपर्स के साथ में उनका सारी फैंटेसी पूरा करेगा। फिर सभी उस लोकेशन पर निकल पड़ते हैं और शराब की वजह से वो सभी बहुत ही नशे में थे। अब रास्ते में टॉमी कैमरॉन से कागज पे लिखा हुआ वो एड्रेस मांगता है, लेकिन कैमरॉन एड्रेस को होटल पर ही भूल के आया था और जितना भी उसे पता था वो उससे एक जगह पर कार रोकने के लिए कहता है और वो जगह बहुत ही ज्यादा सुनसान एरिया में थी और कैमरा से उन सभी जगहों पर नजर रखा जा रहा था। अब कैमरॉन भी यहाँ पर अपने रिकॉर्डिंग कर रहा था और तभी एक लड़की उन सभी को अंदर बुलाती है। सभी उस घर के अंदर जाते हैं और उस घर के अंदर भी कैमरा लगे हुए थे और वहाँ पर बहुत सारी लड़कियाँ भी थी। अब कैंडिस टॉमी को सीड्यूस करके उसे रूम में ले जाने लगती है, लेकिन टॉमी उसको मना कर देता है और टॉमी जितना हो सके सभी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन कैमरॉन दो लड़की के साथ एक रूम में चला जाता है। अब रूम के अंदर तो कैमरा लगे हुए थे और साथ में उन लड़कियों के साथ जो भी इंटीमेट मूवमेंट हो रहे थे वो सभी उस कैमरा में रिकॉर्ड हो रहे थे। अब इधर रिक को भी कैंडिस अपने रूम में ले जाती है और टॉमी के रोकने पर भी वो नहीं रुकता है। अब बेन को घर पर कैमरा नजर आता है, लेकिन वो नशे की हालत में कुछ भी नहीं समझ पा रहा था और उसको भी एक सुखी नाम की लड़की अपने साथ रूम में ले जाती है और इधर टॉमी सभी का इंतजार कर रहा था। अब रिक को एक किचन रूम में बिठा के कैंडिस कहीं पर चली जाती है और सुखी बेन को किसी बेसमेंट जैसी जगह पर ले जाती है। अब टॉमी को बार अटेंडेंट सीड्यूस करने लगती है, लेकिन टॉमी को बस वहां से जल्दी निकलना था। जिसके बाद कैमरॉन अपना काम खत्म करके वापस आता है, लेकिन एक सैम नाम की लड़की आके उसे अपने रूम पर ले जाती है। अब इधर कैंडिस के अदाओं के सामने टॉमी का जोर नहीं चलता है और वो भी उसके साथ में एक रूम पर चला जाता है, जहाँ पर कैंडिस उसे किस करके वहीं पर रुकने के लिए बोल के कहीं चली जाती है। और इधर जब टॉमी उस रूम के दरवाजे को खोलने की जब कोशिश करता है तो वो देखता है कि वो डोर लॉक था और कैंडिस को वो डोर खोलने के लिए कहता है। अब इस तरफ उन स्ट्रिपर्स का ड्रिंक पीने की वजह से कैमरॉन बेहोश हो जाता है, जिसके बाद सैम वहां से चली जाती है और इधर बेसमेंट में सुकी बेन को सीड्यूस करने लगती है और अचानक से एक हथियार लेके वो बेन को मारने लगती है और तेज म्यूजिक की वजह से किसी को भी आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। अब इस तरह बेन के बर्थडे के दिन उसका मौत हो गया था और वो ऐसा सोचा भी नहीं था कि उसके बर्थडे के दिन ऐसा होगा। अब इधर कैंडिस एक सेक्सी ड्रेस पहनकर रिक के पास आती है, लेकिन वो भी एक हैमर से रिक के सर पे वार करती है। अब इस तरफ जब कैमरॉन की आंखें खोलती है तो वो खुद को एक ऑपरेशन बेड पर बंधा हुआ पाता है। वो अपने दोस्तों को आवाज लगाता है लेकिन उसके पास कोई भी नहीं आता है और उसे ऐसा लग रहा था कि उसके दोस्त मजाक कर रहे हैं और तभी उसके पास कोई डॉक्टर आके उसके कपड़े काटने लगता है, जिसके बाद उसे अब डर लगने लगा था। वो डॉक्टर एक ब्लेड से उसकी पेट को काटने लगता है और कैमरॉन चीख रहा था। वो डॉक्टर अब धीरे धीरे कैमरॉन की सारी बॉडी पार्ट्स निकल रहा था और कैमरॉन तरफ तरफ के वहीं पर ही मर जाता है। अब इधर टॉमी को उस जगह से निकलने का कोई भी रास्ता नहीं मिल रहा था। फिर अचानक उसे डोर के सामने वही डॉक्टर दिखता है, जिसे अचानक देखकर टॉम डर जाता है और वो वहां से भागने का रास्ता ढूंढने लगता है, लेकिन वो डॉक्टर उसे भी पकड़ के एक चेयर में बांध देता है और उसके आंखों पर एक काली पट्टी बांध देता है। अब टॉमी बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ था और वो उस डॉक्टर को बहुत ही रिक्वेस्ट करता है कि वो उसे छोड़ दे, लेकिन वो डॉक्टर उसके सर को अब काटने लगता है। अब इधर ये सीन कट हो जाता है, जिसके बाद हमें वही खूबसूरत यादें दिखाया जाता है जहाँ पर सभी फ्रेंड्स एंजॉय कर रहे थे, लेकिन उनको पता नहीं था कि उनके मजे के दौरान वो अपनी जान गंवा देंगे। फिर इधर सीन घूम के गैब्री उसके बॉयफ्रेंड और उसके दो दोस्त की तरफ आता है। वो लोग होटल से निकलने के बाद कैसीनो में आए हुए थे। अब गैबरी जैक के साथ समय बिताना चाहती थी, लेकिन जैक अपने दोस्तों के साथ गेम में बिजी हो गया था और गैबरी को पता चलता है कि जब वो जैक के साथ नहीं रहती है तो वो स्ट्रिपर्स को बुलाती है। अब इस बात से गैबरी और जैक के बीच झगड़ा होने लगता है और गैबरी नाराज होकर होटल रूम में वापस चली जाती है, लेकिन उसको वहाँ पर उसके दोस्त नहीं मिलते हैं। फिर वो सबको कॉल लगाती है और तभी गैबरी को कागज में लिखी हुई उन स्ट्रिपर्स का address मिलती है, जिसके बाद वो भी उस address पर निकल पड़ती है। अब वहाँ पर पहुँचने के बाद एक बार अटेंडेंट सूजन उसे कहती है कि सभी लड़के ऊपर रूम में एंजॉय कर रहे हैं और उसे रूम का रास्ता भी दिखा देती है। और उस रूम में जाते वक्त गैबरी अपने कैमरा में सब कुछ रिकॉर्ड कर रही थी, जिसके बाद वो अपने दोस्तों को आवाज़ देती है, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं देता है। और अचानक उसे एक रूम पर कैमरॉन की चीरफाड़ की गई बॉडी दिखाई देता है। अब ये देखने के बाद वो वहां से भागने लगती है। अब उसके सामने एक लड़की आती है और वो उसे देखकर दूसरी तरफ भागती है, जिसके बाद वो लड़की उसके पीछे पड़ जाती है और वो कॉल करके सभी को गैबरी के बारे में बता देती है। और गैबरी भागते हुए एक रूम में आ जाती है और वहाँ पर उसे टॉमी की डेड बॉडी मिलती है और उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वहाँ पर क्या हो रहा है। जिसके बाद गैबरी रिक को ढूंढने लगती है और वो उसे एक जगह पर मिल जाती है, जिसे कि उन लोगों ने बिना कपड़ों के एक बाथटब में रख दिया था और वो लोग उसके प्राइवेट पार्ट को भी काट दिया था। अब बेन की मौत के बारे में भी उसे पता चल गई थी, जिसके बाद गैबरी रिक को लेकर वहां से चलने लगती है, लेकिन रिक दर्द की वजह से चल नहीं पा रहा था। फिर रिक गैबरी को उसे वहां पर छोड़कर भागने के लिए कहता है, लेकिन गैबरी रिक को छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। और इतने में वहां पर वही डॉक्टर आता है और उन दोनों का पीछा करने लगता है और वो दोनों एक किचन एरिया में जाके छुप गए थे, जिससे कि डॉक्टर को नहीं दिखाई देता है। और तब जाके वो दोनों दूसरे रास्ते से भागता है। फिर डॉक्टर भी उनका पीछा करने लगता है और डॉक्टर गैबरी को पकड़ के उसे गिरा देती है और तब रिक उससे लड़ाई करने लगता है और यहाँ पर डॉक्टर रिक का गला दबा रहा था और उसी समय गैबरी डॉक्टर को लात मार के गिरा देती है, जिसके बाद वो रिक को लेकर भागने लगती है, जिसके बाद वो दोनों अपनी कार की तरफ चले आए थे और तभी वो डॉक्टर अपने हैमर से गैबरी की सर पे मारता है, जिससे कि गैबरी वहीं पर ही मर जाती है और रिक को भी चाकू मार के मार डालता है। अब सीन इधर कट होता है और घूम के पहले की तरफ आता है और वो लड़की कैंडिस थी जिसने कि जॉन का किडनी निकाल लिया था। इस Movie में हमें जो स्ट्रिपर्स दिखाया गया है उनका असली बिजनेस ह्यूमन ऑर्गन था और वो लोग इस तरह लड़कियों को फंसा के उनका ऑर्गन निकाल के बिजनेस करता था और ये लोग public toilet में स्ट्रिपर्स वाले कार्ड लगा देता है और वहीं से एक एक करके मर्द अपने जालों पर फंस जाता है। तो दोस्तों इधर ये Movie खत्म होता है और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।